वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का बीईओ और पीसीएस की डे वाइज सीरीज में। डे वाइज सीरीज में आज का जो टॉपिक है वो हम डिस्कस करेंगे आरबीआई के बारे में। आरबीआई को देखेंगे और आरबीआई के साथ साथ बात करेंगे मॉनेटरी पॉलिसी की। तो मॉनेटरी पॉलिसी क्या होती है, आरबीआई कैसे वर्क करता है, ये सारी की सारी चीज़ें हम जानेंगे। रेपो रेट क्या होती है, reverse repo Rate क्या होती है, इन सबको हम देखेंगे और इस पर बात करेंगे क्योंकि यहाँ से पेपर में सवाल आते ही आते हैं। ठीक है, तो अगर आप चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो तो बीईओ या पीसीएस की तैयारी करने के लिए आज ही इसको फॉलो कर लो, क्योंकि बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ डेली के डेली मिलती रहती है एग्जाम के अबाउट। ठीक है, तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। देखो, आरबीआई भारत का एक केंद्रीय बैंक है, ध्यान रखना। यह भारत के सभी बैंकों का संचालक है। इस बैंक के संचालकों में डॉक्टर बी आर अंबेडकर भी शामिल थे, याद रखिएगा। आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को reserve bank of India act 1934 के अनुसार हुई। इसका 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को राष्ट्रीयकरण किया गया। बैंक की काम करने की शैली और उसका दृष्टिकोण बाबा साहेब ने हिल्टन यंग कमीशन के सामने रखा था। जब 1926 में ये कमीशन भारत में royal commission on Indian currency and finance के नाम से आया था, तब इसके सभी सदस्यों ने बाबा साहब के लिखे हुए ग्रंथ the problem of the rupee, its origin and its solution, यानी रुपया की समस्या और इसके मूल और इसके समाधान की जोरदार वकालत की और उसकी पुष्टि की। ठीक है, तो बाबा साहेब का इसमें बहुत बड़ा योगदान है, याद रखिएगा डॉक्टर बी आर अंबेडकर का। और निश्चित रूप से काफ़ी महान व्यक्ति हैं, उन्होंने लगभग लगभग हर क्षेत्र में ही कार्य किया है। तो एक बड़े पॉलिटिशियन होने के साथ साथ एक प्रसिद्ध अर्थशास्त्री भी रहे हैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर. चलिए, आरबीआई का केंद्रीय कार्यालय प्रारंभ में कलकत्ता में था, जिसे 1937 में स्थायी रूप से मुंबई महाराष्ट्र में स्थानांतरित कर दिया गया। तो आज के समय में जो इसका हेडक्वार्टर है साथियों, वो मिलेगा आपको मुंबई में। पहले यह एक निजी बैंक था, किंतु उन्नीस सौ उनचास में इसे राष्ट्रीयकृत करके सरकारी बैंक बना दिया गया है। अब ये एक सरकारी बैंक है और आरबीआई को कहा जाता है बैंकों का बैंक, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। आगे देखो, काम क्या करता है भाई, तो मौद्रिक नीति तैयार करता है, उसका क्रियान्वयन करता है और निगरानी करता है। वित्तीय प्रणाली का विनियमन और पर्यवेक्षण करता है, विदेशी मुद्रा का प्रबंधन करता है, मुद्राएं जारी करता है और उनका विनिमय करता है और परिचालन योग्य न रहने पर उन्हें नष्ट करता है। इसके अलावा सरकार का बैंकर और बैंकों का बैंकर है, यानी बैंकों का बैंक है ये, साख नियंत्रित करता है तथा मुद्रा के लेन देन को भी नियंत्रित करता है आरबीआई। थोड़ा सा और देख लो इसे। आरबीआई ने अपने इतिहास के अब तक चार खंड जो है प्रकाशित किए हैं। पहला खंड 1935 टू 1951, इस अवधि के लिए पहला खंड 1970 में प्रकाशित किया गया था। इसमें भारत में एक केंद्रीय बैंक की स्थापना के लिए की गई पहल का विवरण दिया गया है। दूसरा खंड है उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ सड़सठ, ये उन्नीस सौ अट्ठानवे में प्रकाशित किया गया था। इस अवधि में भारत में योजनाबद्ध आर्थिक विकास के युग की शुरुआत हुई। तीसरा खंड है उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ इक्यासी। मार्च 2006 को प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने आरबीआई के इतिहास का तीसरा खंड जारी किया, जो उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ इक्यासी तक की अवधि से संबंधित है। उन्नीस सौ उनहत्तर में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण इस अवधि की महत्वपूर्ण घटना थी, जिससे देश के भीतरी इलाकों में बैंकिंग का प्रसार किया गया। और चौथा खंड इक्यासी से सत्तानवे, जिसे 2013 में आरबीआई के इतिहास के चौथे खंड का विमोचन भारत के प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने ही किया। इसमें उन्नीस सौ इक्यासी से लेकर उन्नीस सौ सत्तानवे तक की 16 साल की घटनाओं का उल्लेख है। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा देख लेना। अब हम बात करते हैं मॉनेटरी पॉलिसी की। चलिए देखते हैं मॉनेटरी पॉलिसी क्या है। मौद्रिक नीति से अभिप्राय केंद्रीय बैंक के नियंत्रण में खातों के उपयोग से है, ठीक है, जिससे कि मुद्रा और ऋण की उपलब्धता, लागत और उपयोग को नियंत्रित किया जा सके। इसका उद्देश्य कम और स्थिर मुद्रास्फीति तथा विकास को बढ़ावा देने जैसे विशिष्ट आर्थिक लक्ष्यों को हासिल करना है। मौद्रिक नीति समिति एक छह सदस्यीय समिति होती है जिसका गठन केंद्र सरकार द्वारा किया जाता है, ध्यान रखना। इसमें तीन सदस्य आरबीआई से होते हैं और तीन अन्य स्वतंत्र सदस्य भारत सरकार द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। समिति की अध्यक्षता कौन करता है? आरबीआई का गवर्नर करता है। इस समिति का गठन उर्जित पटेल कमेटी की सिफारिश के आधार पर किया, किया गया था। मौद्रिक नीति का मकसद महंगाई पर अंकुश लगाना और कीमतों की स्थिरता बनाए रखना है। इसके अलावा रोजगार के अवसर तैयार करना, टिकाऊ आर्थिक विकास दर का लक्ष्य हासिल करना भी इसके लक्ष्य हैं। किसी अर्थव्यवस्था की वह नीति जिसके द्वारा उसमें होने वाले मुद्रा प्रवाह या प्रचालन की मात्रा विनियमित होती है, उसकी मौद्रिक व साख नीति कहलाती है। तो कोई ये पूछे आपसे कि मॉनेटरी पॉलिसी होती क्या है, तो भैया मॉनेटरी पॉलिसी का मतलब है वह नीति जिसके द्वारा किसी देश में मुद्रा के प्रवाह यानी पैसे की मात्रा और उसका प्रचालन यानी पैसा किस तरीके से वर्क करेगा, इसको जिससे तय किया जाता है उसी को कहते हैं मॉनेटरी पॉलिसी, ध्यान रखना।
विश्व के सभी अर्थव्यवस्थाओं में इसकी घोषणा वहां के केंद्रीय बैंक द्वारा की जाती है। भारत का केंद्रीय बैंक आरबीआई है। RBI CRR, SLR, bank rate, repo rate, reverse repo rate, MSF rate, O O M O जैसे कई साधनों से जरूरी क्रेडिट और मॉनिटरी का नियंत्रण रखती है, जिस पर आरबीआई का नियंत्रण है। इन सबको हम जानेंगे, एक एक करके देखेंगे। चलिए सबसे पहले बात करते हैं सीआरआर के बारे में। इसे कहा जाता है कैश रिजर्व रेशियो। क्या होता है पहले पढ़ लेते हैं, फिर मैं शॉर्ट में आपको समझाता हूं। हिंदी में कहा जाता है नगद आरक्षित अनुपात। ठीक है, कैश रिजर्व रेशियो। भारत में काम करने वाले अनुसूचित बैंकों के सकल जमाओं का वह अनुपात जो उन्हें आरबीआई के पास नगद के रूप में रखना अनिवार्य है, इसे कहते हैं सीआरआर। इस अनुपात की मात्रा क्या होगी ये आरबीआई तय करता है, जो कि 3 से 15% के बीच हुआ करती थी, पर सरकार ने एक संशोधन करके इसने इसके निचले स्तर की मात्रा को समाप्त कर दिया है। अतः अब यह 0 से 15% के बीच है। मार्च 2018 में यह 4% था तथा इसमें 1% की वृद्धि से भारतीय बैंकिंग उद्योग से आरबीआई की ओर अट्ठानवे हज़ार करोड़ रुपया प्रभावित मतलब प्रवाहित होता है। इसका मतलब ये है, देखो सीआरआर को आपको आसान भाषा में समझाता हूँ सीआरआर क्या है। सीआरआर का मतलब यह है कि कोई बैंक खुला है, अब उस बैंक का कितना, मतलब उस बैंक के पास जो रुपया है उसका कितना परसेंट उसको आरबीआई के पास कैश में रखना होगा। ठीक है, यही कहलाता है साथियों सीआरआर। ठीक है, अब मान लो कोई बैंक है, उस बैंक के पास मान लो 100 रुपया है, तो उस 100 रुपये का 4 रुपया उसको आरबीआई के पास रखना होगा। मान लो जो उसके पास 100 रुपया कैश है, मतलब जो 100 रुपया उसके पास उसके बैंक में पड़ा हुआ है, उसका 4 रुपया उसे आरबीआई के पास रखना पड़ेगा, नगद में, कैश में रखना पड़ेगा। इसी को जो बैंक अपना कैश आरबीआई के पास रखती हैं, ये उन्हें रखना ही होता है। इसी को कहा जाता है साथियों सीआरआर यानी कैश रिजर्व रेशियो। आई बात समझ में? अब ये उन्हें रखना ही पड़ेगा क्योंकि ये अनिवार्य है, इसमें इफ और बट नहीं चलता है। ठीक, लिमिट क्या होती है इसकी? तो लिमिट होती है इसकी 0 से 15%, यानी ये कितनी भी हो सकती है। ठीक है, ये 1% भी हो सकता है, 2% भी हो सकता है, 4 भी हो सकता है, 10 भी हो सकता है। और अगर 1% इसको बढ़ाया जा, जाता है, जब सरकार इसको 1% बढ़ाती है, जब आरबीआई इसको 1% बढ़ाती है, तब बैंकों की तरफ से आरबीआई के पास करीब करीब अट्ठानवे हजार करोड़ रुपया पहुंच जाता है।
अगर आरबीआई ने इसको एक परसेंट बढ़ाया, मान लो अभी तीन परसेंट था और तीन से बढ़ाकर चार कर दिया, तो एक परसेंट बढ़ाने भर से ही आरबीआई को करीब करीब एक लाख करोड़ रुपए की प्राप्ति हो जाती है। एक लाख करोड़, अट्ठानवे हजार करोड़ है ना, लगभग लगभग एक, एक, एक लाख करोड़ मान लो इसको, तो लगभग लगभग एक लाख करोड़ रुपया आरबीआई तक पहुँच जाएगा केवल सीआरआर को एक परसेंट बढ़ाने पर। आप, आप सोचो अगर तीन चार परसेंट बढ़ा दिया या दस परसेंट बढ़ा दिया तो, तो पैसा ही पैसा होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसी से तो आरबीआई जो है कंट्रोल कर रहा है बैंकों को। बात समझ में आई कि नहीं? आगे समझते हैं। आगे है एसएलआर। एसएलआर है सांविधिक तरलता अनुपात, स्टेट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। पहले पढ़ते हैं फिर आसान भाषा में समझाता हूं। एसएलआर अनुपात मतलब एसएलआर भारत में कार्य करने वाले सभी अनुसूचित बैंकों की सकल जमाव का वह अनुपात है जिसे उन्हें अपने पास ही रखना है। यह गैर नगद भी हो सकता है। इसके स्तर को आरबीआई निर्धारित करती है, जिससे वह मतलब जिसे वह 25 से 45 परसेंट के बीच रख सकती है। यानी बैंकों के पास जो रुपया है उसका एक हिस्सा तो उन्हें सीआरआर के रूप में आरबीआई के पास रखना है। अब वो कितना भी हो सकता है, एक परसेंट से लेकर पंद्रह परसेंट के बीच कुछ भी हो सकता है। दूसरा, बैंकों को अपने पास कुल जमा राशि का कुछ हिस्सा अपने पास खुद के पास रखना है, मतलब खुद के पास ही सुरक्षित रखना है। इसे कहा जाता है एसएलआर यानी स्टेट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। ये उन्हें आरबीआई के पास नहीं रखना है, ये बैंकों को अपने पास ही रखना है और इसको वो गैर नगद भी रख सकते हैं। आरबीआई के पास जो रखना है वो तो नगद में ही रखना है, वो तो कैश में ही जाएगा, पैसा ही जाएगा। लेकिन एसएलआर जो है उसे आप नॉन कैश में भी रख सकते हो। नॉन कैश का मतलब हो गया गोल्ड में भी इसको रखा जा सकता है और डॉलर में भी रखा जा सकता है, मतलब गोल्ड में ही रख सकते हैं, डॉलर तो खुद कैश हो गया। गोल्ड में भी आप इसे रख सकते हो, नॉन कैश में भी आप इसे रख सकते हो। और इसका अनुपात क्या होता है, 25 से 40 परसेंट। अब ये 25 से 25 से 40 परसेंट के बीच में कितना होगा ये आरबीआई डिसाइड करेगी। ये 30 परसेंट भी हो सकता है, 35 परसेंट भी हो सकता है, कितना भी हो सकता है। इतना आपको अपना कुल जमा का, जितना आपके पास जमा है, कैश जितना आपके बैंक में पड़ा है, उसका 30 परसेंट से 40 परसेंट या 26 परसेंट, सत्ताईस परसेंट कुछ भी जो आरबीआई डिसाइड करेगा वो आपको अपने पास कैश में मतलब या नॉन कैश में भी रखना पड़ेगा। <clears throat> आई बात समझ में नहीं आई? जो आपको अपनी कुल जमा का आरबीआई के पास रखना है वो सीआरआर और जो खुद के पास रखना है वो एसएलआर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे बात करेंगे bank rate की। देखो bank rate क्या होता है।
वह ब्याज दर जिस पर आरबीआई द्वारा अपने ग्राहकों को, आरबीआई के ग्राहक कौन है? सरकार, सरकारी कंपनी, बैंक और वित्तीय संस्थान को दीर्घकालिक ऋण दिया जाता है, उसे बैंक दर कहते हैं। जो ब्याज दर आरबीआई अपनी लंबी अवधि के ऋण पर वसूलता है उसे Bank Rate कहते हैं। जो ग्राहक इस तरह के ऋण लेते हैं वे होते हैं भारत सरकार, राज्य सरकार, बैंक, वित्तीय संस्थान, कोऑपरेटिव बैंक और एनबीएफसी। यानी अगर कोई बैंक आरबीआई के पास लोन लेने गया, देखो हमें जब पैसे की ज़रूरत होती है, भाई हम तो छो-, छोटे मोटे लोग हैं, हमें जब पैसे की ज़रूरत होती है तो हम किसके पास जाते हैं? हम बैंक के पास जाते हैं, साहब हमें लोन दे दो। लेकिन अगर बैंक को ही पैसे की ज़रूरत पड़ी तो वो किसके पास जाएगा? तो वो जाता है आरबीआई के पास। और लोन भी दो तरीके के होते हैं, short term, long term. Short term जो लोन होते हैं वो एक दिन, कुछ घंटे, कुछ सप्ते के हो सकते हैं, और लॉन्ग टर्म जो है कुछ सालों के लिए हो सकते हैं, एक साल, दो साल, दस साल, बीस साल, सौ साल तक के हो सकते हैं। तो अगर कोई बैंक आरबीआई के पास जाता है और उससे लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म जो है लोन लेने की, अ, जो है उससे मतलब उससे रिक्वेस्ट करता है कि हमें लोन, अ, हमें जो है लॉन्ग टर्म का लोन दे दो, या कोई सरकार हो सकती है, कोई बैंक हो सकता है, तो आरबीआई उस बैंक को लॉन्ग टर्म पर जो लोन देगा उस पर जो ब्याज लेगा, भाई फ्री में लोन थोड़ी मिलेगा, उस पर जो ब्याज उसे मिलेगी उसी ब्याज को कहा जाता है Bank Rate. यानी और आसान भाषा में आपको बता दूँ, आरबीआई लॉन्ग टर्म पर अपने ग्राहकों को, यानी ग्राहक कौन-कौन से हो गए उनके, भारत सरकार, राज्य सरकार, बैंक, इनको जिस ब्याज दर पर लोन देता है वो ब्याज दर कहलाती है बैंक दर। यानी जिस दर पे आरबीआई बैंकों को लोन देगा लॉन्ग टर्म, वो ब्याज दर कहलाएगी बैंक दर। आई बात समझ में नहीं आई? आगे बढ़ते हैं। आगे है repo Rate. वह ब्याज दर जिस पर आरबीआई अपने ग्राहकों को शॉर्ट टर्म लोन उपलब्ध करवाता है उसे भारत में repo Rate कहा जाता है। वास्तव में यह पुनर्खरीद का लघु रूप है जिसे पश्चिम की विकसित अर्थव्यवस्थाओं में पुनर्कटौती दर, रेट ऑफ डिस्काउंट कहा जाता है। व्यवहार में इसे ब्याज दर नहीं कहा जाता, बल्कि पुरानी सरकारी सिक्योरिटीज पर छूट माना जाता है जिन्हें संस्थान कम अवधि के ऋण के लिए जमा करते हैं। देखो बहुत सिंपल सी बात है, अगर आप आरबीआई से, ठीक है, अगर आप आरबीआई से लॉन्ग टर्म पे लोन लोगे तो आपको पे करना पड़ेगा Bank Rate बीआर, ठीक। अगर आप आरबीआई से शॉर्ट टर्म पे लोन लोगे तो आपको जमा करना पड़ेगा repo Rate आरआर। ये Bank Rate, ये repo Rate. Bank Rate जो दिया जाएगा लॉन्ग टर्म पे दिया जाएगा और repo Rate किस पर दिया जाएगा, शॉर्ट टर्म पे दिया जाएगा। दोनों ही जो ब्याज हैं, ठीक है, ये किसको प्राप्त होंगी? आरबीआई को प्राप्त होंगी, ठीक है। बीआर भी आरबीआई को मिलेगी और आरआर भी मिलेगी। बीआर मतलब bank rate भी आरबीआई को प्राप्त होगा और repo rate भी किसको मिलेगा? आरबीआई को ही मिलेगा, ठीक है। हाँ, अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए लोन लोगे तो आपको repo rate देना पड़ेगा, लॉन्ग टर्म के लिए लोन लोगे तो bank rate देना पड़ेगा, ठीक है। आगे देखो, आगे है reverse repo Rate. अब देखो क्या है, वह ब्याज दर जो आरबीआई अपने ग्राहकों को उनसे लिए गए लघु अवधि के ऋण पर दी जाती है, ठीक है। वह ब्याज दर जो आरबीआई अपने ग्राहकों को उनसे लिए गए लघु अवधि के ऋण पर दी जाती है। यानी अगर आप आरबीआई से पैसा लेने जाओगे शॉर्ट टर्म में तो आपको देना पड़ेगा क्या? Repo rate. अगर बैंकों के पास पैसा नहीं है तो बैंक पैसा मांगने कहाँ जाएंगे? आरबीआई के पास। तो आरबीआई के पास पैसा मांगने जाएंगे तो आरबीआई उन्हें जिस रेट पर पैसा देगा वो रेट क्या है? Repo rate. लेकिन बहुत बार क्या होता है, बैंकों के पास पैसा ज़्यादा हो जाता है, तो बैंकों के पास पैसा ज़्यादा हो गया तो बैंक क्या करे? तो बैंक उस पैसे को जमा करा देती हैं आरबीआई के पास। इनके पास पैसा एक्स्ट्रा है, उन्हें आरबीआई को दे दो। अब बैंक ने अपना पैसा जमा करा दिया आरबीआई के पास, तो आरबीआई अब बैंक को ब्याज देगा। तो आरबीआई बैंक को जो ब्याज देता है उसे कहते हैं reverse repo rate, triple R, ठीक है। बात समझ में आई नहीं आई? बैंक के पास जो एक्स्ट्रा पैसा है और जो एक्स्ट्रा पैसा उसने आरबीआई के पास जमा करा दिया तो उसमें ब्याज मिलेगी नहीं मिलेगी? तो आरबीआई जो ब्याज बैंकों को देता है उसे कहते हैं reverse repo Rate, ठीक। Repo Rate जो ब्याज बैंक को देनी है आरबीआई को, ठीक है, वो repo rate, और जो ब्याज आरबीआई देता है बैंकों को वो reverse repo Rate, ठीक। ना समझ में आया तो थोड़ा सा इसको एक आध दो बार देख लेना, पूरा समझ में आ जाएगा। फिर है बेस रेट क्या होता है, देखिए बेस रेट वह ब्याज दर है जिसे अनुसूचित व्यावसायिक बैंक अपने ग्राहकों को आ, बैंक आ, बेस रेट वह ब्याज दर है जिससे नीचे अनुसूचित व्यावसायिक बैंक अपने ग्राहकों को कोई ऋण नहीं देंगे। इसका अर्थ यह हुआ कि यह प्राइम लैंडिंग रेट है और पहले की तरह मानदंड इसके सेट हैं, यानी ये एक ब्याज की न्यूनतम दर है, इसके नीचे जो है आप लोन नहीं दे सकते। यानी अगर कोई, जैसे आरबीआई क्या करता है, फिक्स कर देता है कि साहब फिक्स कर दिया उन्होंने कि एट परसेंट पर आपको जो है ये बेस रेट है, यानी कोई भी बैंक आपको आठ परसेंट से कम पर लोन नहीं देगा, ये फिक्स हो गया, इसी को कहते हैं बेस रेट, ठीक है। आगे देखो, ये इतना काम का नहीं, आगे देखिए, आगे है repo rate और reverse repo Rate में अंतर, जो मैंने आपको बताया वही है, कोई अंतर नहीं है, आप अंतर ऑलरेडी समझ चुके हो। reverse repo Rate के तहत बैंक आरबीआई के पास अतिरिक्त धनराशि जमा करते हैं। मैंने अभी बताया नहीं क्या होता है, आरबीआई के पास जब बैंक अपना रुपया जमा करते हैं, जब बैंकों के पास एक्स्ट्रा पैसा आ जाता है तो आरबीआई को देते हैं। अब आरबीआई को पैसा जमा किया है तो ब्याज मिलेगी और इसके लिए ब्याज कमाते हैं, तो ये क्या है, ये है reverse repo Rate.
Reverse repo rate के विपरीत रेपो रेट है जिसमें बैंक आरबीआई से अल्पकालिक धन उधार लेते हैं। अगर आप आरबीआई से पैसा उधार लोगे तो ब्याज देनी पड़ेगी, और ब्याज देनी पड़ेगी तो जो रेट लगेगा उसे कहते हैं रेपो रेट। आई बात समझ में नहीं आई? हम्म, अब देखो रिवर्स रेपो रेट सिस्टम में पैसे के प्रवाह को कैसे नियंत्रित किया जाता है। रिवर्स रेपो रेट की वृद्धि से बैंकों को अपना अधिशेष धन को अल्पकालिक आधार पर आरबीआई के पास रखने के रखने के लिए प्रोत्साहन मिलता है, जिससे बैंकिंग प्रणाली में तरलता की कमी हो जाती है। देखिए इसमें जो लिखा है ना बैंकिंग प्रणाली में तरलता की कमी हो जाती है, इसका मतलब है बैंकों के पास पैसे की कमी हो गई। क्यों? क्योंकि बैंकों के पास जो एक्स्ट्रा पैसा था वो बैंक ने आरबीआई को जमा कर दिया, इस लालच में कि उसे ब्याज मिलेगी। अब बैंकों के पास पैसा नहीं है तो बैंक लोन नहीं दे पाएगा, लोन नहीं दे पाएगा तो मार्केट में पैसे की कमी हो जाएगी। तो इसी को तो कह रहे हैं बैंक में तरलता की कमी हो गई। संक्षेप में आरबीआई रातों रात आधार पर पात्र सरकारी प्रतिभूतियों के संपार्श्विक खिलाफ बैंकों से अधिशेष धन को अवशोषित करता है, ठीक है ना। और बैंकों से जब आरबीआई पैसा ले लेगा तो फिर मार्केट में पैसा होगा नहीं, और मार्केट में पैसा होगा नहीं तो फिर जो लोन है वो उपलब्ध नहीं होंगे, और लोन उपलब्ध नहीं होंगे तो महंगाई कंट्रोल में आ जाएगी, ध्यान रखना, ठीक है। इससे कैसे महंगाई कंट्रोल में आएगी? तो ऐसे आएगी जब आपकी परचेजिंग पावर कम हो जाएगी, जब आप कुछ खरीद ही नहीं पाओगे तो कंपनी फिर चीज़ें महंगी थोड़ी करेगी। कंपनी कोई भी चीज़ महंगी तब करती है जब उसे खरीदने वाले ज़्यादा हों, और अगर खरीदने वाले लोग कम हैं तो कोई भी कंपनी चीज़ को महंगा नहीं करेगी बल्कि सस्ता करेगी, और सस्ता करेगी तो इसी से महंगाई कंट्रोल में आती है, ध्यान रखना, ठीक है। आगे देखो, रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट, मतलब repo rate reverse repo rate से ज़्यादा क्यों है? बैंक अपना रेपो रेट या पुनर्खरीद दर से कम ब्याज दर पर आरबीआई के पास पैसा जमा कर सकते हैं। Reverse repo rate repo rate से कम होता है। दोनों के बीच का फैलाव आरबीआई की आय है। आरबीआई बैंकों को जो उधार देता है उस पर अपने खर्च से ज़्यादा कमाता है जो वह बैंकों से उधार लेता है। चूँकि आरबीआई जमा पर अधिक ब्याज की पेशकश नहीं कर सकता और ऋण पर कम ब्याज वसूल सकता है। रेपो दर रिवर्स रेपो रेट से अधिक है। इसके अलावा रिवर्स रेपो दर को आमतौर पर बैंकों को आरबीआई के पास अधिशेष धन रखने के लिए हतोत्साहित करने के लिए कम रखा जाता है, क्योंकि उन्हें व्यक्तियों और व्यवसायों को उधार देने के लिए नहीं दिया जाता है। आरबीआई की मौद्रिक तथा क्रेडिट नीति दोनों में प्राथमिक उपकरण विपरीत तरीके से काम करते हैं, ठीक है। देखो यार आसान भाषा में समझाता हूँ। इसका मतलब ये है, देखिए रेपो रेट जो होता है वो रिवर्स रेपो रेट से ज़्यादा होता है। रिवर्स रेपो रेट का मतलब ये है यार, देखो बहुत सिंपल तरीके से आपको समझाता हूँ। अगर आप अपना रुपया बैंक में जमा करते हो तो बैंक आपको कितनी ब्याज देता है साल में? चार परसेंट। लेकिन अगर आप बैंक से रुपया उधार लेने जाओगे तो ब्याज तुम्हें कितनी देनी पड़ेगी? नौ परसेंट। आई बात समझ में? ऐसे ही आरबीआई करता है, ठीक है। आरबीआई से तुम उधार लोगे अगर तो वो क्या हो गया? रेपो रेट। तो रेपो रेट ज़्यादा होगा और तुमने अपना पैसा आरबीआई के पास जमा कर दिया तो फिर तुम्हें ब्याज मिलेगी, तो वो हो गया रिवर्स रेपो रेट जो कि कम होगा। आई बात समझ में नहीं आई? हाँ, तो अगर आप बैंक से पैसा उधार लोगे तो ज़्यादा ब्याज देनी पड़ेगी और बैंक में पैसा जमा करोगे तो ब्याज कम मिलेगी। बस वही चीज़ है रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट, और इनके बीच का जो अंतर होता है इसी से आरबीआई पैसा कमा लेता है या बैंक पैसा कमा लेते हैं, ठीक है ना। अब किसी ने उधार लिया मान लो तो उसे ज़्यादा ब्याज देनी पड़ रही है, तो यही तो बैंक की इनकम है। जो लोग बैंक में रुपया जमा कर रहे हैं, ब्याज जमा कर रहे हैं, उसी से ही तो बैंक चल रहा है, है ना। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? हाँ, और आप जो रुपया बैंक में जमा कर रहे हो उसको बैंक जो है लोन में दे देता है, उससे रुपया कमाता है, तो आपका रुपया भी सुरक्षित होता है और आपके रुपये से बैंक ने भी रुपया कमा लिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। रिवर्स रेपो रेट तय कौन करता है? वर्तमान में रिवर्स रेपो रेट आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति द्वारा तय की जाती है, जिसकी अध्यक्षता आरबीआई के गवर्नर करते हैं। रिवर्स रेपो रेट, एक second, reverse repo rate home loan को कैसे प्रभावित करता है देखो जरा। आरबीआई रिवर्स रेपो रेट को बढ़ाता है तो बैंक लोन में उधार, बैंक लोन की उधार दरों में वृद्धि कर सकते हैं। जब आरबीआई रिवर्स रेपो रेट बढ़ाता है तो बैंक होम लोन की उधार दरों में वृद्धि कर सकते हैं, क्योंकि होम लोन के रूप में लोगों को पैसा उधार देने की तुलना में कम जोखिम वाली सरकार समर्थित प्रतिभूतियों में निवेश करना अधिक लाभदायक होता है। रिवर्स रेपो रेट कम होने पर होम लोन की दरें गिर सकती हैं। देखो होम लोन से मतलब कैसे जुड़ा हुआ है रिवर्स रेपो रेट। देखिए अगर रिवर्स रेपो रेट हाई है, ठीक है, ज़्यादा है, तो क्या होगा, बैंक अगर आरबीआई में रुपया जमा करेंगे तो उन्हें हाई ब्याज मिलेगी, ज़्यादा ब्याज मिलेगी। इस वजह से क्या होगा कि बैंक जो है होम लोन देना कम कर देगा। क्यों? क्योंकि अगर किसी को होम लोन देता है वो तो उस पर ब्याज उसे कम मिलेगी, तो बैंक ये सोचेगा कि दूसरे आदमी को रुपया उधार देने से बढ़िया है आरबीआई को जमा कर दे, क्योंकि आरबीआई में ब्याज ज़्यादा मिल रही है, ज़्यादा पैसा मिलेगा। तो बैंक क्या करेगा, होम लोन कम कर देगा और आरबीआई में पैसा जमा ज़्यादा कर देगा, ठीक है। तो होम लोन कम हो जाएगा या महँगा हो जाएगा, ठीक है। दूसरा, अगर आरबीआई ने रिवर्स रेपो रेट कम कर दिया तो फिर क्या होगा, बैंक आरबीआई में रुपया जमा नहीं कराएँगे और अपना रुपया किस में देंगे, होम लोन में देंगे कि जाओ बढ़िया होम लोन में लोगों को पैसा दो, क्योंकि वहाँ हमें ब्याज ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। तो इसी तरीके से ये काम करता है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। देखिए रिवर्स रेपो रेट कम होने पर होम लोन की दरें गिर सकती हैं, ठीक है। अगर रिवर्स रेपो रेट कम है तो बैंक आरबीआई के पास रुपया जमा नहीं करेगा, बल्कि लोगों को लोन देगा, लोगों को उधार देगा और लोगों को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए होम लोन की दर कम कर देगा, सस्ता होम लोन दे देगा, ठीक है। आ रही बात समझ में कि नहीं?
और देखो, मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए रिवर्स रेपो रेट का उपयोग कैसे किया जाता है। मुद्रास्फीति क्या होती है? मुद्रास्फीति होती है, सिंपल सी बात है, महंगाई। तो महंगाई कंट्रोल करने के लिए कैसे आरबीआई इसको यूज करती है? देखो, आरबीआई ने रिवर्स रेपो रेट को बढ़ा दिया है ताकि बैंकों को अपने साथ अधिशेष जमा करने के लिए प्रोत्साहित किया जा सके। अगर रिवर्स रेपो रेट बढ़ जाएगा तो आरबीआई बैंकों को ज़्यादा ब्याज देगा, आरबीआई बैंकों को ज़्यादा ब्याज देगा तो बैंक क्या करेंगे, अपना रुपया जो है, जो बैंकों के पास एक्स्ट्रा रुपया है वो जमा कर देंगे आरबीआई के पास, जिससे आरबीआई उन्हें ब्याज दे। अब जब आरबीआई के पास पैसा बैंकों का जमा हो गया तो क्या बैंक के पास पैसा बचा? नहीं बचा। और बैंकों के पास पैसा नहीं है तो ये लोन दे पाएगा क्या? नहीं दे पाएगा, क्योंकि इसके पास पैसा है ही नहीं। और लोन नहीं दे पाएगा तो मार्केट में पैसे की कमी हो जाएगी, और मार्केट में पैसे की कमी हो जाएगी तो लोग खरीदारी कम करेंगे, और अगर खरीदारी कम करेंगे तो कंपनियों का सामान बिकेगा नहीं, और कंपनियों का सामान बिकेगा नहीं तो चीज़ें ऑटोमेटिक सस्ती हो जाएंगी, क्योंकि जब कोई सामान खरीद ही नहीं रहा तो उसको महंगा करने का कोई मतलब नहीं है। इससे ऑलरेडी चीज़ें सस्ती धीरे धीरे होने लगती है। आई बात समझ में नहीं आई है ना? वही पूरा सिस्टम है, देखो यहाँ वही लिखा हुआ है। यह इस प्रणाली में पैसे की आपूर्ति को कम किया जाता है, इस प्रकार मुद्रास्फीति को नियंत्रित कर सकते हैं। इस तरह जब आरबीआई को मुद्रास्फीति को थोड़ा कम करना होता है तो रिवर्स रेपो रेट और रेपो रेट की कटौती करना चुन सकती है। ठीक है, आपने सुना होगा महंगाई कैसे कंट्रोल होती है, तो ऐसे ही कम होती है। ठीक है, ऐसे ही कंट्रोल होती है। देखो, उच्च रिवर्स रेपो दर बाजार में धन की आपूर्ति को कम करती है, जैसा कि मैंने अभी आपको ऊपर बताया, क्योंकि बैंक व्यक्तियों और व्यवसायों को उधार देने के मुकाबले आकर्षक रिटर्न अर्जित करने के लिए आरबीआई के पास अपना रुपया जमा कर देते हैं। यह सिस्टम यह सिस्टम में पैसे की आपूर्ति को कम कर देता है, क्योंकि बैंक ने अपना रुपया आरबीआई को दे दिया, अब मार्केट में रुपया है नहीं। ठीक है, हाँ, परिवर्तनीय दर रिवर्स रेपो रिवर्स रेपो दर का एक उप एक उप प्रकार है जो कि जनवरी 2021 से आरबीआई वी ट्रिपल आर नीलामियों के माध्यम से बैंकिंग प्रणाली के धन को अवशोषित कर रहा था। यानी एक नया तरीका है बैंकों से रुपया जमा कराने का। रेपो दर बनाम बैंक दर के बीच महत्वपूर्ण अंतर। रेपो दर और बैंक दर दोनों आरबीआई के द्वारा तय किए जाते हैं। यह बाजार में नकदी प्रवाह की निगरानी और नियंत्रण के लिए उपयोग में लाए जाते हैं, ध्यान रखना। और लास्ट पॉइंट इसका और देख लो, रेपो दर और बैंक दर के बीच अंतर। केंद्रीय बैंक द्वारा वाणिज्यिक बैंकों को दिए गए ऋणों के लिए बैंक दर का शुल्क लिया जाता है। यानी आरबीआई जब बैंकों को रुपया उधार देती है तो उनसे जो ब्याज लेती है उसे कहते हैं बैंक दर। जबकि वाणिज्यिक बैंकों द्वारा केंद्रीय बैंक को बेची गई प्रतिभूतियों की पुनर्खरीद के लिए रेपो दर का शुल्क लिया जाता है। यानी जब बैंक आरबीआई के पास रुपया जमा करेंगे तो उन्हें रेपो दर पे करना होगा। बैंक दर चार्ज करते समय कोई पार्श्विक कोई संपार्श्विक शामिल नहीं होता, लेकिन रेपो रेट चार्ज होने पर प्रतिभूतियां, बॉन्ड, समझौते और संपार्श्विक शामिल होते हैं।
रेपो रेट हमेशा bank rate से कम होता है, ध्यान रखना, यानी अगर आप आरबीआई से पैसा उधार लोगे तो ज़्यादा ब्याज देनी पड़ेगी और आरबीआई के पास पैसा जमा करोगे तो आरबीआई आपको कम ब्याज देगा। जैसा कि मैंने बताया अभी कि अगर आप बैंक के पास पैसा जमा करोगे तो सालाना चार परसेंट की ब्याज है और बैंक से रुपया उधार लिया तो आठ परसेंट की ब्याज सालाना देनी पड़ेगी। बैंक दर में वृद्धि सीधे ग्राहक को दी जाने वाली उधार दरों को प्रभावित करती है, लोगों को ऋण लेने के लिए प्रतिबंधित करती है और समग्र आर्थिक विकास को नुकसान पहुंचाती है, जबकि रेपो दर में वृद्धि आमतौर पर बैंकों द्वारा नियंत्रित की जाती है और ग्राहकों को सीधे प्रभावित नहीं करती। ठीक, लास्ट पॉइंट देख लीजिए। तुलनात्मक रूप से बैंक दर वाणिज्यिक बैंकों को दीर्घकालीन आवश्यकताओं को पूरा करती है, जबकि रेपो रेट अल्पकालीन वित्तीय आवश्यकताओं पर केंद्रित होती है। कुल मिला के आपको समझ में आ गया होगा जो मैंने आपको चीज़ें बताई कि bank rate क्या होती है, ठीक है, हाँ, bank rate क्या होती है, रेपो रेट क्या होती है, reverse repo Rate क्या होती है, सीआरआर क्या होता है और एसएलआर क्या होता है, ये सब मैंने आपको समझा दिया। उम्मीद करता हूं कि अब अगर यहां से कोई सवाल आया तो आप आसानी से कर लोगे और आरबीआई किस तरीके से काम करता है ये भी आपको समझ में आ गया होगा। ठीक, अब भी कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिए, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। मिलते हैं साथियों अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।